So hello guys welcome back to my blog. तो कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग सब ठीक ही होंगे। तो आज है मेरी एनिवर्सरी। तो हमने कुछ ज़्यादा सेलिब्रेट तो नहीं किया बट हमने दिन भर बस अच्छा अच्छा बना के खाया। तो उसी में से एक मेरा वन ऑफ़ द फेवरेट है जो कि Soya Chaap, जो कि मुझे बहुत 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 ज़्यादा पसंद है। तो मैंने सोचा क्यों ना इसी का रेसिपी दिखा देती हूँ आप लोगों की मैं किस तरह, लोग तो पता नहीं कैसे बनाते हैं, अलग तरीके से बनाते होंगे, लेकिन मैं घर पे कैसे बनाती हूँ। अगर हम बाहर खाते हैं तो थोड़ा अलग मिलता है, हम हम लोग घर में थोड़ा अलग बनाते हैं। तो मैंने इसको धो के, इसका स्टिक निकाल के Soya Chaap का, उसके बाद इसको काट लिया है एकदम छोटे छोटे हिस्से में, क्योंकि छोटा काटने से इसमें अच्छे से सब चीज़ जाएगा, इसका मसाला वगैरह, ग्रेवी इसमें अच्छे से घुस जाता है, इसलिए मैंने छोटा छोटा काट लिया। उसके बाद कढ़ाई बैठा दिया, तेल गरम करा अच्छे से, रिफाइंड ऑयल है ये। तो अब इसको मैं थोड़ा सा नमक दे के, ज़्यादा नहीं, थोड़ा नमक दे के अच्छे से मिक्स करूँगी और उसको फ्राई कर लूँगी पूरे लाल लाल तरीके से, मतलब पूरे लाल लाल तरीके से भुनूँगी, करारी, पूरा करारी करके। तो ये यहाँ पे दो दो बैच में मैंने इसको फ्राई किया था और ये अच्छी तरीके से फ्राई हो गया है। अब हम इसमें लेंगे मसाला, थोड़ी सी हल्दी, मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और ये गरम मसाला पाउडर और थोड़ी सी धनिया। तो हम पहले सारे Soya Chaap को अच्छी तरीके से इसी बॉल में ले लेंगे। मेरा <laughs> मैंने एक छोटे से कढ़ाई में लिया है और मैंने यहाँ दही छान छान के लिया है क्योंकि इसमें पानी था ज़्यादा, तो मैंने इस, इसको छन्नी में रख दिया था। तो सारे मसाले डालने के बाद थोड़ा सा प्याज का पेस्ट, धन और ये अदरक लहसुन का पेस्ट और थोड़ा सा नमक डाल के मैंने इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। मिक्स करके इसको रख देंगे आधे घंटे घंटे के लिए रेस्ट के लिए, जो कि ये थोड़ा सा वो हो जाएगा, नरम हो जाएगा, करारीपन इसका थोड़ा जाएगा और ये ऑब्ज़ॉर्ब कर लेगा सारे दही वगैरह को। तो यहाँ पे अच्छे से फ्लफ़ी हो गया है ये और ये बनाने के लिए अब बिल्कुल रेडी है। तो चलो इसको बनाते हैं। यहाँ पे मैंने तवा बैठाया है क्योंकि ये लोहे के चीज़ में बनता है तो ज़्यादा टेस्टी होता है, इसलिए मैंने कढ़ाई वढ़ाई पे नहीं बना के इसको तवे पे बनाया है। तो तवा गरम करने के बाद मैंने इसमें थोड़ा सा तेल डाला है, इसमें ज़्यादा तेल नहीं डालना क्योंकि इसको फ्राई नहीं करना है, इसको हमें रोस्ट करना है। अब रोस्टर तो हमारे यहाँ है नहीं, तो इसलिए मैंने तवे पे इसको वो किया है। तो हल्का सा ऑयल डाल के इसको अच्छे तरीके से दे दूँगी, इसमें डाल दूँगी। और चार से पाँच मिनट के बाद इसको हम पलट देंगे। वैसे ये खाने में बहुत अच्छा लगता है, लोग और भी तरीके से बनाते हैं, लेकिन मैं इस तरह से बनाती हूँ। तो ये सा, दोनों तरफ़ से मैंने अच्छे से इसको कर लिया है रोस्ट, अब इसको उतार लूँगी। और मेरा दूसरा बैच भी दूस, दूसरी बार भी बन के हो गया रेडी तो मैं इसको अच्छे तरीके से उतार लूँगी। और इसमें क्या करना है हमें, वैसे ये हम ऐसे भी खा सकते हैं, पर इसमें और थोड़ा सा ट्विस्ट के साथ करूँगी जो कि और ज़्यादा टेस्टी लगता है। वैसे ये ऐसे भी खाने लायक है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा धनिया पत्ता लिया है अच्छे से, थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा ही लिया है क्योंकि मुझे पसंद है धनिया पत्ता। इसमें धनिया पत्ता डाल देंगे और पूरी फाइन तरीके से कटी हुई प्याज देंगे। काट के इसको थोड़ा मैश भी कर देंगे जो कि थोड़ा सा मिल जाए सही से। और इसमें डालूँगी मैं दो चम्मच घी, क्योंकि इसमें घी का टेस्ट बहुत, वैसे मैं घी अभी नहीं खाती लेकिन इसमें घी डालना बहुत ज़रूरी है, घी से ही बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसका। और इसमें आधा कटा हुआ लेमन डालेंगे। उसके बाद बस इसको मिक्स कर देंगे अच्छे तरीके से। और ये मिक्स करने के बाद एकदम खाने के लिए परफेक्ट रेडी हो गया है। तो चलो टेस्ट करके देखते हैं।
ना इसके ऊपर। घी और नींबू का कितना अच्छा टेस्ट आ रहा है। अभी मेरे को ऐसे घी खाने का मन नहीं कर रहा एकदम। रखो। बारी है तुम्हारी रिव्यू की। एक बार में दो दो लोगे? चलो लो। अरे लो लो लो। <laughs> अरे तुमसे तो उठ ही नहीं रहा। टूथपिक दूँ क्या तुम्हें? हाँ खाओ। बताओ खा के। पहले अच्छे से टेस्ट कर लो। खाई भी नहीं, नकली रिव्यू मत दो, असली खा के टेस्ट करके। ऐसे भी तुम पहले भी खा चुके हो, इसीलिए <laughs> कर रहे हो पहले ही ना। चलो।
A few moments later.
ये क्या हुआ? कैसे हुआ?
खत्म। Bye bye.
तो उसके बाद डिनर में मैंने खाया मटर पनीर और पूड़ी और खीर। खीर मैं खीर मैं ज़्यादा नहीं खाती, बस हल्का फुल्का खाया था, दिखाया दिखाया भी नहीं मैंने।
तू मान नहीं रहे मैं अकेले अकेले खा रही हूँ।
तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।